नमस्ते दोस्तों। दोस्तों, प्रस्तुत है जूठन उपन्यास का सारांश। जूठन उपन्यास ओम प्रकाश वाल्मीकि द्वारा लिखित एक दलित उपन्यास है। यह उपन्यास लेखक ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा है। जूठन उपन्यास एक दलित साहित्य है, लेखक की ओर से। दलित जीवन की पीड़ाएँ असहनीय और अनुभव दग्ध हैं। ऐसे अनुभव जो साहित्यिक अभिव्यक्ति में स्थान नहीं पा सके। एक ऐसी समाज व्यवस्था में हमने साँसें ली हैं जो बेहद क्रूर और अमानवीय ही नहीं, दलितों के प्रति असंवेदनशील भी। ऐसे समाज में हमने साँसें ली हैं जो बेहद क्रूर और अमानवीय है, बल्कि दलितों के प्रति असंवेदनशील भी है। ओम प्रकाश वाल्मीकि के बारे में दो शब्द। ओम प्रकाश वाल्मीकि का जन्म 30 जून 1950 में बरला गांव, मुजफ्फरनगर, जिला मुजफ्फरनगर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। उनकी मृत्यु 17 नवंबर 2013, उम्र केवल तिरसठ वर्ष, देहरादून। जूठन उपन्यास सामाजिक सड़ांध को उजागर करने वाले दलित लेखक ओम प्रकाश वाल्मीकि की आत्मकथा है। लेखक का जन्म एक चूहड़ा परिवार में होता है। उनके घर के पास एक बड़ा सा तालाब है, जो बारिश के समय तो बड़ा तालाब लगता है, लेकिन जब बारिश नहीं होती तो सूख कर छोटा हो जाता है, तो उसको जोहड़ी कहते हैं। उसका नाम है डब्बों वाली। उस डब्बों वाली के आसपास गांव की महिलाएं, यहाँ तक कि नई नवेली दुल्हन भी डब्बों वाली के पास सार्वजनिक खुले शौचालय में निर्वर्त पाती थी। तमाम शर्म लिहाज छोड़कर वे गोपनीय जिस्म उघाड़कर बैठ जाती थी। वहीं पर सूअर जानवर घूमते रहते थे। गंदगी और बू का भंडार था। ऐसे माहौल में बचपन बीता। ये लेखक द्वारा अपने बारे में बताया गया है। लेखक का कहना है, मेरा पूरा परिवार, माता पिता, ताऊ ताई सभी लोग काम करते थे, फिर भी दो जून की रोटी मुहस्सर नहीं हो पाती थी। तगा के घरों में साफ सफाई से लेकर जानवरों तक का काम करना पड़ता था। उसके बदले में कोई मजदूरी नहीं मिलती थी, बेगार करनी पड़ती थी। गांव में सभी उनको उनके नाम से नहीं बल्कि जाति से संबोधित करते थे। अबे ओ चूड़े के, इस प्रकार से वो हमें बुलाते थे।
सामाजिक स्तर पर इंसानी दर्जा नहीं था। कुत्ता बिल्ली जानवर का स्पर्श हो जाए तो कुछ नहीं, परंतु चूहड़े का नहीं होना चाहिए। अस्पृश्यता का ऐसा माहौल था, जबकि कानूनी तौर पर इस पर बैन लग चुका था। हमारे गांव में एक क्रिश्चियन आदमी आता था जिसका नाम था सेवकराम मसीही। उन्हीं से मैंने बेसिक पढ़ाई शुरू की। बाद में बड़ी जद्दोजहद के बाद प्राइमरी स्कूल में दाखिला हो पाया था। मुझे बाकी बच्चों से अलग बैठना पड़ता था। मेरा नंबर आते आते चटाई ख़त्म हो जाती थी। त्यागी बच्चे चूहड़े का कहकर चिढ़ाते भी थे, कभी कभी पिटाई भी कर देते थे। स्कूल में पानी पीने के लिए हैंडपंप के पास खड़े रहकर इंतज़ार करना पड़ता था कि कोई आएगा तो वो पंप चलाएगा तो मैं पानी पी सकूँगा। हैंडपंप को छूने से बवेला हो जाता था। ऐसे माहौल ने मुझे चिड़चिड़ा तथा अंतर्मुखी बना दिया था। मेरी ही क्लास में राम सिंह तथा सुखन सिंह भी थे। राम सिंह चमार तथा सुखन सिंह झींवर था। स्कूल में नया हेडमास्टर आया था और उसने एक दिन मेरे को बुलाकर कहा कि इस पेड़ पर चढ़ जा, शीशम के पेड़ पर चढ़ जा और हरी हरी टहनियाँ पत्ते समेत तोड़ कर ले आ और पूरे स्कूल को चमका दे। ये कहकर कि तुम्हारा तो ये खानदानी पेशा है। बाकी बच्चे पढ़ रहे थे, मैं झाड़ू लगा रहा था। मेरी माँ तगा के घर में काम करती थी। उनके घर में शादी थी। जब बारात खाना खा लेती थी तो उनकी झूठी पत्तल वे लोग हमारी टोकरी में डाल देते थे। हम लोग वही बचा हुआ जूठा भोजन खाते थे। ज़्यादा होने पर उसे सुखा लेते थे, बाद में पानी में उबाल कर खाते थे। हमारा पूरा परिवार तगाओं के घर पर काम करता था। इसके बदले मिलता था साल में पाँच किलो अनाज, जो काफ़ी नहीं था। छठी कक्षा में दाखिले के लिए मेरे घर में पैसे ना होने के कारण मुझे दाखिला नहीं मिला था। मैं दाखिला नहीं ले पाया था। मैं एक दिन सुअर चरा रहा था और बाकी बच्चे स्कूल से लौट रहे थे। उन्होंने मुझे बताया कि वह स्कूल बिल्कुल अलग तरीके का है, हर पीरियड का अलग मास्टर होता है। मेरा मन बहुत उदास हुआ ये सब सुनकर। घर आकर मैं माँ के सामने रो पड़ा था और कहा था कि मैं स्कूल जाऊंगा, मुझे पढ़ना है। माँ ने बताया था कि एडमिशन के लिए, दाखिले के लिए पैसे नहीं हैं। तब भाभी ने अपनी पाजेब लाकर माँ के हाथ में थमा दी थी कि लाला का दाखिला करा दो, ये पाजेब गिरवी रख दो या इनको बेच दो।
तो मेरी भाभी ने अपनी पाजेब गिरवी रखनी पड़ी थी एडमिशन के लिए। गरीबी का यह आलम था। सब लोग मुझे ये कहकर चिढ़ाते थे, अबे चूहड़े का सुअर खाता है। तब मुझे वह त्यागी लोग याद आ जाते थे जो रात के अंधेरे में सुअर खाने आते थे। जो लोग रात को गोश्त खाने आते थे, वह भी दिन के समय छुआछूत मानते थे। भूख और असहाय जीवन से घृणित क्षणों में सामंती सोच का यह महाकाव्य मेरी पीठ पर ही नहीं, मेरे मस्तिष्क के रेशे रेशे पर अंकित है। अंधविश्वास प्रचुर मात्रा में था। बीमारी का इलाज ओझा से कराया जाता था, परंतु मैं इन सब बातों में विश्वास नहीं करता था। जब मैंने दसवीं की परीक्षा पास की तो चमनलाल त्यागी हमारे घर मुझे बधाई देने आए थे। सबसे बड़ी बात यह थी कि कोई त्यागी मेरे घर पर आया था मुझे बधाई देने और मुझे अपने घर पर ले गए थे और मुझे अपने पास बिठाकर अपने साथ खाना खिलाया था, वह भी अपने बर्तनों में। यह छुआछात के माहौल में अप्रत्याशित घटना थी। मैं इंटर में फेल हो गया था। मुझे इंटर पास करने के लिए देहरादून जाना पड़ा था। लेखक ने कुछ कुमाऊं गढ़वाल के पूजा पाठ तथा संस्कृति पर भी प्रकाश डाला है कि किस प्रकार वहाँ पर दीपावली के बाद पशु बलि दी जाती है। वहाँ पर मेले का आयोजन होता है। उस मेले में महिलाएँ अपनी पारंपरिक वेशभूषा और जेवरातों से सजी धजी भाग लेती हैं। वहीं पुरुष हाथों में फरसा उठाए नाचते गाते हैं। लेखक का एक आर्डिनेंस फैक्ट्री प्रशिक्षण संस्थान में चयन हो गया था। यहाँ से लेखक के जीवन में परिवर्तन होता है तथा लेखक के जीवन में अच्छे समय की शुरुआत होती है। उसके लिए दो वर्ष के लिए खमरिया जबलपुर में जाना था। वहाँ पहुँचने के उपरांत मैंने देखा, मेरे लिए बहुत कुछ अजूबा था। खाने पीने की चिंता नहीं, सब कुछ समय से मिल जाता था। मैं वहाँ बहुत खुश था। मेरे व्यक्तित्व का निर्माण छात्रावास में ही हुआ था। मैं वहाँ पर शतरंज भी खेलता था। इन दिनों में ही मैंने रंगमंच शुरू किया था। मैंने नाटकों में भाग लेना शुरू कर दिया था। इन दिनों ही मैंने कविता लिखना भी शुरू कर दिया था। इन्हीं दिनों ordnance factory training institute Ambernath Mumbai में मेरा ड्राफ्ट्समैन में चयन हो गया था और मैं मुंबई आ गया था। विनायक सदाशिव कुलकर्णी कॉलोनी के फ्लैट में रहता था। अंबरनाथ में होने वाली सांस्कृतिक गतिविधियों का केंद्र था कुलकर्णी।
एक दो मुलाकातों के बाद ही आत्मीयता बढ़ गई थी। कुलकर्णी की छोटी बेटी सविता मेरी हम उम्र थी। हमारी शामें कुलकर्णी के घर पर ही गुजरती थी, परंतु खाना हम हॉस्टल में ही खाते थे। कुलकर्णी को गोश्त खाने का शौक़ था। वो हमारे साथ हॉस्टल में आकर खाना खाते थे, जिसका बिल हम लोग चुकाते थे और हम लोगों के पास इतना पैसा ना होने से हम लोग उनके खाने से परेशान हो गए थे। मुझे लगने लगा था सविता का लगाव मेरी ओर बढ़ रहा है। कभी कभी वह हॉस्टल भी आ जाती थी। मैंने सविता को सब कुछ सच सच बता देने का निश्चय कर लिया था। वह मुझे अंबरनाथ रेलवे स्टेशन पर उपकार रेस्टोरेंट के पास मिल गई थी। मैंने उसे अपने एससी होने की बात उसे बता दी थी, तो वह रोने लगी थी, जैसे मेरा एससी होना कोई अपराध था। उसके बाद हम कभी नहीं मिले। बाद में मैंने स्वर्णलता भाभी की छोटी बहन चंद्र से शादी कर ली थी, सत्रह दिसंबर 1973 को। मैं नाटक तथा कविताएँ लिखने लगा था। हमारी मेघदूत नामक मंडली थी। वहाँ भी मैंने महसूस किया कि स्वर्ण जाति के लोग बाकी सभी त्योहारों पर बढ़ चढ़कर प्रोग्राम में हिस्सा लेते हैं, लेकिन अंबेडकर जयंती पर सभी गायब रहते थे। अंबेडकर के लिए अपशब्द भी बोलते थे। अंत में यही हुआ, मैंने इन धार्मिक उत्सवों का बहिष्कार करना शुरू कर दिया। ऐसे रंगकर्मी ढूंढे जो परिवर्तन के आकांक्षी थे। कई दलित नाटकों का मंचन किया। मेघदूत नाट्य संस्था ने कई दलित नाटकों का मंचन किया। इस उपन्यास में लेखक ने उन सभी तथ्यों को उजागर किया है जो निम्न जाति होने की वजह से उन्होंने झेला था। अपने अनुभव बताए हैं। कुछ लोग मेरे सरनेम की वजह से मुझे ब्राह्मण समझ लेते थे। जब मैं अपने सरनेम की असलियत बताता तो हमारे बीच गहरी खाई बन जाती और हमारे रिश्ते समाप्त हो जाते। पढ़े लिखे दलितों में एक भयंकर संकट खड़ा हुआ है, जिससे उभरने का वे तत्कालिक और सरल रास्ता ढूँढने लगे हैं। वे अपने सरनेम को थोड़ा बदल कर लिख लेते हैं। दलित मुख्य धारा में शामिल होना चाहते हैं, परंतु समाज उनको मुख्य धारा में जुड़ने से रोकता था। अपने से निम्न समझता है, उनके कार्य को संदेह की दृष्टि से देखता है। दलित आंदोलन से जुड़े रचनाकारों, बुद्धिजीवियों, कार्यकर्ताओं को अपने अंतर्द्वंद से लगातार जूझना पड़ता है।
कितना भय छुपा है मन के अंधेरे कोने में, जो हमें सहज जीवन जीने ही नहीं देता। चंद्रपुर से देहरादून स्थानांतर होकर आया तो मेरे सरनेम के कारण मुझे किराए का मकान लेने में बड़ी दिक्कत आई थी। जाति एक सामाजिक रोग है, जहाँ पर योग्यता, कुशलता जाति के आधार पर आंकी जाए। जाति सामाजिक श्रेष्ठता के लिए महत्वपूर्ण हो, वहाँ ये लड़ाई एक दिन में नहीं लड़ी जा सकती। कई विद्वानों ने यह जानना चाहा कि सवर्णों के मन में दलित से इतनी घृणा क्यों है? पेड़ पौधे, पशु पक्षियों को पूजने वाला हिंदू दलितों के प्रति इतना असहिष्णु क्यों है? जाति ही मेरी पहचान क्यों? कई लोग मुझे इसलिए एरोगेंस भी कहते हैं क्योंकि उनकी नज़र में मैं सिर्फ एससी हूँ, दरवाजे के बाहर खड़ा होने वाला।